Hello everyone, welcome to Pathway Classes. So आज मैं बात करने वाली हूँ कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड, जिसमें कि मैं आपको बता दूँ आज हम कॉमर्स के क्वेश्चंस को ले रहे हैं, प्रीवियस पी वाई क्यूज से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। 2023 DECEMBER में ये क्वेश्चंस आए थे। लास्ट सेशन में मैंने ऑलरेडी आपको हिस्ट्री के क्वेश्चंस करा दिए हैं। नेक्स्ट जो था मेरा वो था लेबर वेलफेयर एंड जो थर्ड क्लास है वो आपकी है कॉमर्स की। तो चलिए जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। सबसे पहले हम पढ़ेंगे किसको, हम देखेंगे यहाँ पर एक टेबल जो दी हुई है, इस टेबल में परसेंटेज गिवन है, परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है बॉयज एंड गर्ल्स का, एंड नंबर ऑफ बॉयज जो एंट्रेंस एग्जाम में है वो यहाँ पर ए से एफ में है, ठीक है। और इन्होंने बोला है कि जो टोटल है ना, टोटल कैंडिडेट्स, इनका जो सम है, मतलब टोटल कैंडिडेट्स है वो है seven eight double zero, right. लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ बोली है कि जो बॉयज है वो टू ट्वेंटी फोर हंड्रेड है, ठीक है। अब बात करेंगे क्वेश्चंस को देखने की, क्योंकि यहाँ पर तो बस इतना ही डेटा है, इससे ज़्यादा कोई और डेटा है नहीं। गर्ल्स का कोई डेटा गिवन नहीं है, ध्यान रखिएगा टोटल एंड बॉयज़ का अपीयर्ड वाला डेटा गिवन है और परसेंटेज के बेसिस पे दिया हुआ है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को अगर हम देखते हैं तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया हुआ है, what is the total number of girls who appeared from city A. City A में अगर मैं देखूं टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स के बारे में पूछा गया है, तो गर्ल्स हम कैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको पता है यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ बॉयज दिया हुआ है एंड uh, जो टोटल कैंडिडेट्स है उनका यहाँ पे दिया हुआ है परसेंटेज, ठीक है। तो अगर मैं टोटल कैंडिडेट्स की बात करती हूँ तो सेवेंटी एट हंड्रेड है, राइट। सेवनटीन परसेंट लेना होगा मुझे क्योंकि मैं ए को देख रही हूँ, राइट। यहाँ पे क्या हो गया वन थ्री टू सिक्स, इसको जीरो से जीरो को कैंसिल आउट करोगे तो इसको जब मल्टीप्लाई करोगे one two three one three two six आ जाएगा। Then चौबीस सौ जो थे वो बॉयज थे, ठीक है। उसमें अगर मैं तेईस परसेंट कर दूं तो यहाँ पर भी देख लीजिए चौबीस को तेईस से मल्टीप्लाई करके अगर आप देखोगे तो आपका आ जाएगा फाइव फाइव टू जीरो। अब इन दोनों को जब आप लेस करोगे, इसको इससे लेस करोगे, आ, नहीं सॉरी लेस नहीं, टोटल पूछा है ना, माइनस नहीं पूछा, प्लस करना होगा। तो दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो सेवन सेवन फोर जीरो आपका आंसर आ जाएगा। दैट मीन्स फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। होप आपको ये समझ में आ गया, क्योंकि गर्ल्स का निकालना था, हमारे पास गर्ल्स का डेटा नहीं था, हमें यहाँ पे गर्ल्स को टोटल अपीयर से और बॉयज से ही माइनस प्लस करके ही निकालना था कि गर्ल्स कितने होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करती हूँ, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा हुआ है difference difference between the number of the boys and the number of the girls who appeared in the exam of city E. City E में देखिए आप यहाँ पर सिटी ई में पूछा है बॉयज का भी निकालना है और गर्ल्स का निकालना है, सिटी ई में कितने अपीयर्ड है उनका डिफरेंस, ठीक है।
सो चलिए अब मैं बात करती हूँ पहले बॉयज़ का। तो बॉयज़ चौबीस सौ है, ठीक है, चौबीस सौ अगर मैं यहाँ पर देखूँ ई वाला जो है, ई बॉयज़ का इक्कीस परसेंट है, इक्कीस परसेंट अगर मैं निकालूं तो कितना आ गया, सिक्स सिक्स थ्री ज़ीरो आ गया, राइट। वैसे ही अगर मैं यहाँ पर, अब मैं गर्ल्स का निकालूँगी, लेकिन गर्ल्स का डेटा नहीं है, लेकिन मुझे क्या करना होगा, टोटल से देखना होगा, ठीक है। टोटल को मैं निकाल सकती हूँ, यहाँ पे सेवेंटी एट हंड्रेड है, एट पॉइंट फाइव परसेंट हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को निकाल के यहाँ से कट कर दो, ये बहुत ईजी हो जाएगा और वैल्यू आपकी आ जाएगी यहाँ पे five zero four zero. I hope कि ये आपको क्लियर है। नेक्स्ट यहाँ पर अभी हमें ये पूछा था कि बॉयज़ और गर्ल्स का निकालना है, ये तो बॉयज़ है, ये टोटल है। अब मैं बॉयज़ और गर्ल्स का कैसे निकालूँगी, ठीक है। इन दोनों को जब मैं माइनस करूँगी, इन दोनों को जब मैं माइनस करूँगी तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा वन फाइव नाइन ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या पूछा था, ये तो हमारा सिर्फ क्या है, ये गर्ल्स आई है ना, ये तो गर्ल्स आए हैं। अब गर्ल्स का नहीं पूछा, इन्होंने बोला है कि जो बॉयज है और गर्ल्स है उनका डिफरेंस क्या होगा। तो इसको मैं माइनस करूँगी, सिक्स सिक्स थ्री ज़ीरो को माइनस कर दिया वन फाइव नाइन ज़ीरो से, तो आपकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी three four five zero, three four five zero आ जाएगी। तो ये आंसर क्या हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। I hope कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं इसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन। यहाँ पे पूछा है number of girls who appeared in the city C is approximately percentage of the number of candidates who appeared in city D, ठीक है। तो सिटी सी में देखना है एंड सिटी डी को देखना है, लेकिन यहाँ पर पूछा है गर्ल्स का पूछा हुआ है, गर्ल्स का जो डेटा है वो क्या गिवन है। अब यहाँ पे अगर मैं ये देखूँ कि जो गर्ल्स हैं, गर्ल्स का तो डेटा है ही नहीं हमारे पास, मैं गर्ल्स कैसे फाइंड आउट करूँगी। गर्ल्स को मैं देखूँगी पहले टोटल को देखना होगा ना, हमें टोटल से करना होगा। तो यहाँ पे जो सी का है टोटल को देखो, सी का है पंद्रह परसेंट अगर मैं करूँ, पंद्रह परसेंट अगर मैं करूँ, ठीक है, यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट आप कर लो इसका, आपका क्या आंसर आ जाएगा वन वन सेवन डबल ज़ीरो, ठीक है। देन उसके बाद अगर मैं बॉयज़ का देखती हूँ तो चौबीस सौ का करूँगी मैं, चौबीस सौ का मैंने सत्रह परसेंट कर लिया, सेवनटीन परसेंट कर लिया, यहाँ से दो ज़ीरो को दो ज़ीरो से कट डाउन करो एंड यहाँ पे आ गया आपका four zero four zero five zero, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना था, हमें करना था यहाँ पे गर्ल्स को फाइंड आउट, तो ऑब्वियसली मैं माइनस करूँगी ना, सेवन सिक्स टू ज़ीरो आ जाएगा आपका माइनस करके, और ये क्या हुआ, ये हो गया आपका गर्ल्स, ये आपका गर्ल्स हुआ, लेकिन ये सिर्फ सी, सी का हुआ है ना, ये सी का हुआ है। वैसे ही हमें डी का निकालना है, डी का भी हम ऐसे निकालेंगे, seven eight double zero total है, ठीक है, उसका ट्वेंटी परसेंट कर दिया हमने, यहाँ पे आ गया आपका वन फाइव सिक्स डबल ज़ीरो, ठीक है। वैसे ही मुझे बॉयज़ का भी करना होगा, चौबीस सौ का दस परसेंट कर लूँगी मैं यहाँ पे, ठीक है, इसको हमने कर दिया। देन यहाँ पे आ गया आपका two four zero, right, two four zero आ गया। अब करना क्या है हमें यहाँ पर, इन्होंने ये बोला कि जो ये वैल्यू है, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, जो ये वैल्यू है यहाँ पे आई है, तो इसको हमें क्या करना था, परसेंटेज निकालना था ना, परसेंटेज निकालना है। तो गर्ल्स का निकाल लिया और नंबर ऑफ कैंडिडेट्स का निकाल लिया, टोटल का निकालना था। अच्छा, हमें तो हमें ये निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें टोटल का ही पूछा हुआ है ना। तो यहाँ पे seven six two zero divided by total का हम लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैंने ये, ये हमें को निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स पूछा हुआ है डी में, सिर्फ इतना कैलकुलेट करने की जरूरत है, इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये पूछा नहीं है। मल्टीप्लाई कर लिया इसको हंड्रेड से, परसेंटेज निकाल लिया, देन आ गया आपका forty eight point five something, है ना। तो इसका मतलब आंसर आ जाएगा आपका forty nine percent. I hope कि आपको ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये कौन सा क्वेश्चन था, ये थर्ड था, ये फोर्थ क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा हुआ है फोर्थ क्वेश्चन में number of boys who appeared in the city A. City A में देखना है बॉयज का कितना यहाँ पे हुआ है। तो अगर आप लोगों को याद होगा फोर्थ क्वेश्चन में हम लोगों ने किया भी था पहले, आ, वो कितना था, यहाँ पे देखो हमने कैलकुलेट किया हुआ है ना, पहले भी कर किया हुआ है वैसे, तो इसको मैंने ऐसे कर लेते हैं हम, ठीक है, चौबीस सौ डिवाइड बाय तेईस मल्टीप्लाई बाय तेईस, सॉरी डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैं क्या निकाल रही हूँ, अपीयर्ड का निकाल रही हूँ, बॉयज कितने अपीयर्ड हुए हैं सिटी ए में। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, चौबीस सौ का ही मैं बीस परसेंट भी करूंगी, ठीक है। क्यों करूंगी, क्योंकि इन्होंने पूछा है ना कितना मोर देन है, right, divided by more than पूछा हुआ है, तो मैं इसको ऐसे भी कैलकुलेट कर सकती हूँ, या फिर आप अलग-अलग निकाल लो, पहले इसका डेटा निकालो, फिर इसका डेटा निकालो, फिर परसेंटेज इंक्रीज का फॉर्मूला लगा लो, ऐसे भी कर सकते हो आप, या आप डायरेक्टली ऐसे भी कर सकते हो, मर्जी है आपकी, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व तो वैसे ही करना होगा जैसे हमने परसेंटेज इंक्रीज में सॉल्व किया। यहाँ से इसको कैलकुलेट कर लो, यहाँ से इसको कट डाउन करो, इसको सॉल्व आउट करना है, जल्दी जल्दी करना है, ठीक है। एंड देन आपका जो आंसर आएगा वो फिर यहाँ पे जब आप इसको प्रॉपरली कैलकुलेट करोगे मल्टीप्लाई करके, तो आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट आ जाएगा, ठीक है, फिफ्टीन परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो वैल्यू है ना इसका परसेंटेज इंक्रीज का हमने फॉर्मूला लगाया है, ठीक है, सेम वही चीज़ चल रही है। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। कुछ चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए क्योंकि ऑलरेडी ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, ठीक है, कुछ नया नहीं है। ऑलरेडी मैंने सेशंस लिए हुए हैं आप लोगों के बिल्कुल बेसिक से डेटा इंटरप्रिटेशन के, तो प्रीवियस जो प्लेलिस्ट है वो आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, number of girls who appeared in the city F. City F में देखते हैं नंबर ऑफ गर्ल्स कितने हैं, city F and total number of girls appeared in all the cities together. तो अगर मैं गर्ल्स एफ की बात करती हूँ यहाँ पर, एफ सिटी का पूछा है ना, ये रहा गर्ल्स का पूछा है, तो मैं गर्ल्स का कैसे कैलकुलेट करूँगी? ऑब्वियसली इन दोनों को माइनस करना पड़ेगा, मुझे पहले बॉयज का निकालना पड़ेगा एंड टोटल का निकालना पड़ेगा। तो 7800 को अगर मैं छब्बीस, सेवेंटी एट हंड्रेड का मैं 26% कर दूँ, फिर माइनस मुझे 2400 का भी 9% करना होगा, 9% मुझे यहाँ पे करना होगा। यस और नो? ठीक है, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे क्या निकालना है, परसेंटेज निकालनी है, और सबसे पहले तो मुझे अपीयर्ड निकालना है, अ, सिटी एफ का, वो भी गर्ल्स का, ठीक है। एंड then जब इसको मैं सॉल्व आउट करूँगी, जब इसको प्रॉपरली हम, अ, कट डाउन करेंगे, यहाँ से इसको कट डाउन कर लो एंड यहाँ से इसको कट डाउन कर लो, देन आपका आंसर आ जाएगा 1812। ये किसका आया? ये आपका एफ का आया है। अब इन्होंने पूछा है कि जो गर्ल्स है वो कितने अपीयर्ड हुए हैं in all the cities together. तो गर्ल्स का पूछा हुआ है कितने अपीयर्ड हुए हैं सभी सिटीज में। अब आप ये देखो कि मैं सभी सिटीज का कैसे कैलकुलेट करूँगी, यहाँ पर गर्ल्स का मैं कैसे कर सकती हूँ। यहाँ पे देखो, जब आपको पता है कि 7800 टोटल है, उसमें से 2400 आपके बॉयज हैं, जो माइनस करके वैल्यू आई है वो कितनी आ जाएगी, 5400 आ जाएगी, 5400 आ जाएगी। ये निकल गया, तो 54 को मैं नीचे रख सकती हूँ, मल्टीप्लाई बाय 100 कर सकती हूँ। यस और नो? यहाँ से इसको कैंसिल आउट करो, ये, आ, चला जाएगा आपका, आ, 2 से चला जाएगा। वैसे इसको डायरेक्टली 54 से डिवाइड करो ना, 54 को 1812 से डिवाइड जब आप करोगे ना तो आपकी जो वैल्यू आनी चाहिए वो आ जाएगी। आप देख लो यहाँ पे 1812 को जब आप 54 से डिवाइड करोगे, 54 से डिवाइड करोगे तो जो आपकी वैल्यू आएगी वो आ जाएगी 33, है ना। 3 से चला जाएगा नहीं है, 33 तो आएगा ही आएगा, ठीक है। अब आप 33 देख लो, यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा। समझ में आया? मतलब इजी है बहुत, कुछ भी कॉम्प्लिकेट नहीं है, बस आपको क्या ध्यान रखना है, कैलकुलेशन पे ध्यान रखना है। तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए हैं, एक बार चेकआउट करो इन क्वेश्चंस को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमने 3 पेपर के क्वेश्चंस ऑलरेडी कर लिए हैं। एंड येस गाइस, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि जितनी भी मैं वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड कर रही हूँ ना, वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो प्लीज़ आप लोग यहाँ पे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल से। इससे क्या होगा, इसको, इससे मुझे सिर्फ एक मोटिवेशन मिलेगा, आपके एक लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और मैं बेटर परफॉर्म कर पाऊंगी। होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। सारे क्वेश्चंस में कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो 3 सेट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं, अब मैं आपको नेक्स्ट सेट में मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में। So till then, thank you so much.